हेलो बच्चों, let this question a lead of bullet is penetrate into a solid object or and, and melt. Assume that 50% of its kinetic energy was used to heat it. Calculate the initial speed of the bullet. Now initial temperature of the bullet is 27 degree Celsius. Melting point is 327 degree Celsius. Latent of the fusion of the lead is 2.5 into 10 की power joule and specific of the heat, heat capacity of the lead is 125. आइए बेटा हम यहाँ पे क्वेश्चन का सॉल्यूशंस करते हैं। यहाँ पे एक लेड मेटेरियल का एक बुलेट है बेटा, है ना, और ये पेनिट्रेट करता है किसी सॉलिड ऑब्जेक्ट को। यहाँ पे मान लीजिए कोई एक सॉलिड ऑब्जेक्ट है बहुत बड़ा और इस ऑब्जेक्ट के अंदर ये पेनिट्रेट करता चला जाता है। तो यहाँ पे जो लेड मेटेरियल का ये जो बुलेट आपके पास यहाँ पे आप देख रहे हैं, जो बुलेट है यहाँ पे लेड मेटेरियल का, इसकी जो वेलोसिटी अगर वी वेलोसिटी है बेटा, तो इसके पास इनिशियल जो काइनेटिक एनर्जी है वो इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होने वाली है, हाफ एम वी स्क्वायर इसकी काइनेटिक एनर्जी होने वाली है अगर इसका मास एम है तो। तो अपनी काइनेटिक एनर्जी का 50% जो काइनेटिक एनर्जी है, only 50% of its kinetic energy क्या होती है, इसकी हीट में यूज होती है बेटा, है ना। अगर इसकी हीट में केवल 50% एनर्जी यूज होती है तो हीट एनर्जी कितनी हो जाएगी, अगर मैं हीट एनर्जी कैलकुलेट करता हूँ तो हीट एनर्जी बेसिकली क्या हो जाएगा, हीट एनर्जी यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी का 50% हो जाएगा। तो अगर हीट एनर्जी कैलकुलेट करें हम यहाँ पे क्यू, तो वो 50% होगा इस काइनेटिक एनर्जी का, 50% ऑफ काइनेटिक एनर्जी होने वाला है। 50% का मतलब हो गया परसेंटेज को उठाने के लिए आपको 100 का डिवाइड करना होगा, और यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी कितनी है, one by two V square है, वन बाई टू एम और यहाँ पे वी स्क्वायर है बेटा, जीरो से जीरो कर जाएगा, वन बाई टू मतलब यहाँ पे हीट एनर्जी आपके पास finally one by four M V square हो जाती है। तो ये हीट एनर्जी में कन्वर्ट होने वाली है, ये हीट एनर्जी आपको मिलने वाली है। और ये हीट एनर्जी क्या करती है बेटा कि जो इसका टेम्परेचर है, इनिशियल टेम्परेचर बुलेट, जो आपको बुलेट का जो इनिशियल टेम्परेचर हम देखते हैं, इनिशियल जो टेम्परेचर है इसका इनिशियल टेम्परेचर वो कितना है, 27 डिग्री सेल्सियस है। इसको अगर मैं केल्विन में कन्वर्ट करूँ तो इस केल्विन को कन्वर्ट करने पर इसको 27 में 273 को ऐड करना पड़ेगा, तो ये टेम्परेचर आपका 300 केल्विन टेम्परेचर यहाँ पे हो जाता है बेटा। और इस बुलेट का ही जो melting पॉइंट टेम्परेचर है, मेल्टिंग जो पॉइंट टेम्परेचर है, melting पॉइंट टेम्परेचर जहाँ पे ये मेल्ट होगा, तो melting पॉइंट टेम्परेचर हमें इसका दे रखा है कितना, 327 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे melting पॉइंट टेम्परेचर हमें यहाँ पे गिवन है कि 327 डिग्री सेल्सियस है। तो अगर ये मेल्ट हो रहा है तो मतलब इतनी हीट गेन करके अगर ये मेल्ट होता है तो पहले तो इसका टेम्परेचर, अ, 27 डिग्री सेल्सियस से 327 डिग्री सेल्सियस तक जाना चाहिए, उसके बाद ये मेल्ट होगा। तो किसी भी ऑब्जेक्ट को मेल्ट होने के लिए पहले क्या करना होगा, उसका टेम्परेचर इंक्रीज होगा, 27 डिग्री सेल्सियस से 327 तक जाएगा, और फिर मेल्ट होने के लिए उसको हीट चाहिए होगी, एम एल हीट चाहिए होगी, क्योंकि यहाँ पे जो बुलेट है तो पहले इसका जो टेम्परेचर यहाँ पे 27 डिग्री सेल्सियस है, तो इस बुलेट के टेम्परेचर को पहले सबसे पहले कहाँ तक जाना होगा, पहले इसके thirty three twenty seven degree Celsius तक जाना होगा, उसके बाद ये क्या होगा, मेल्ट होगा, उसके बाद ये मेल्ट होगा एट कांस्टेंट टेम्परेचर, क्योंकि फेस हमेशा कांस्टेंट टेम्परेचर पे चेंज होती है। तो यहाँ पे जो हीट लेगा वो तो हीट हो जाएगी एम एस डेल्टा टी हो जाएगी, और यहाँ पे जो हीट लेगा वो आपके पास लेटेंट हीट हो जाती है। तो फाइनली टोटल हीट यहाँ पर ये लेने वाला है कि मेल्ट होने के लिए बेटा। और ये हीट दे कौन रहा है बेटा, इसकी जो काइनेटिक एनर्जी का 50% दे रहा है, मतलब दोनों इक्वेशन को हम इक्विवेलेंट कर सकते हैं। तो आइए अगर मैं इसको इक्विवेलेंट करता हूँ तो one by four M into V square is equal to M S delta T into plus M L हम लिख देते हैं बेटा। अगर हमने इसको ऐसे लिखा तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे यहाँ पे हम यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे अगर वी स्क्वायर को लिखा जाए तो वी स्क्वायर क्या हो जाएगा finally four S delta T, four S delta T plus का यहाँ पे फोर एम एल हो जाता है बेटा, और ना एम से एम हमारा कट जाएगा, तो वी फाइनली कितना हो जाएगा, फोर का स्क्वायर टू बाहर आ जाएगा, अंदर हमारे पास S into change in temperature plus latent heat हमारे पास बन जाता है, और मास यहाँ से आपका कैंसिल हो गया क्योंकि मास तो वहाँ से सभी टर्म से कैंसिल हो जाएगा। अगर हम सारी इस वैल्यू को पुट करते हैं, सारी वैल्यू को पुट करते हैं तो हम वेलोसिटी को बहुत ईजिली फाइंड आउट कर पाएंगे। तो यहाँ पे टू तो बाहर ही, स्पेसिफिक कैपेसिटी और जो लेड मटेरियल है वो हमें ऑलरेडी यहाँ पे गिवन है, कितनी है देखो 125 यहाँ पे हमें उसका स्पेसिफिक कैपेसिटी गिवन है, तो इसका वैल्यू यहाँ पे 125 हो जाता है, तो इसका वैल्यू हम यहाँ पे 125 पुट कर देंगे। चेंज इन टेम्परेचर की हम बात करें तो बेटा 327 डिग्री सेल्सियस से और 27 डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस है, मतलब फाइनली 300 डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस है। और लेटेंट हीट की अगर मैं बात करूँ तो लेटेंट हीट भी हमें यहाँ पे बता रखा है कि लेटेंट हीट यहाँ पे कितना है बेटा, लेटेंट हीट यहाँ पे two point five into ten की पावर फोर है, तो लेटेंट हीट का वैल्यू भी हम यहाँ पुट कर देंगे two point five into ten की पावर फोर है बेटा। ये सारी वैल्यू हमने यहाँ पे पुट कर दी, तो सॉल्व करते हैं तो आपके पास जो वेलोसिटी है बेटा वो कितनी आ जाती है, 500 मीटर पर सेकेंड हमारे पास वेलोसिटी आ जाती है बेटा। और यही हमसे पूछा गया था कि उसकी वेलोसिटी क्या होगी, तो वो कितनी हो गई 500 मीटर पर सेकेंड हमारे पास उसकी वेलोसिटी हो जाती है। कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी बेटा, तो इनिशियल स्पीड की अगर बात करो तो इनिशियल स्पीड जो उसकी होने वाली है, तो इनिशियल स्पीड उसकी 500 मीटर पर सेकेंड होने वाली है, और यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। ओके बेटा, थैंक यू।